पूर्णिमा का खास अवसर आने वाला है। जैसे कि आप लोग जानते ही होंगे कि शरद पूर्णिमा को इन सब पूर्णिमा में से खास माना जाता है। शारदीय नवरात्रि के खत्म होने के बाद शरद पूर्णिमा आती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार शरद पूर्णिमा के दिन भगवान विष्णु के चार माह के शयन काल का अंतिम चरण होता है। इसके बाद भगवान विष्णु अपने शयन कक्ष से उठ जाते हैं, अपनी निद्रा से उठ जाते हैं, तो इसलिए इसे काफ़ी ज़्यादा अच्छा और महत्वपूर्ण माना जाता है। मानते हैं कि इस दिन चांद अपनी सोलह कलाओं से पूरा होकर रात भर अपनी किरणों से अमृत की वर्षा करता है। इसलिए इस रात का जो महत्व है वो हमारे पुराणों में, वेदों में और इसके साथ साथ हमारी असली ज़िंदगी में भी देखने को मिलता है। इस दिन किया गया छोटा सा उपाय आपके जीवन में वो बदलाव ला सकता है जो आप सोच भी नहीं सकते। आप लोगों के जीवन में वो चीज़ें चेंज हो सकती हैं जिनके बारे में आपने कभी सोचा नहीं था। जिन लोगों को डिप्रेशन की समस्या रहती है, जिन लोगों को परेशानियां रहती हैं, मानसिक अशांति रहती है, इस प्रकार के सभी लोग इस दिन उपाय अगर करते हैं तो ये दिन उनके लिए विशेष साबित हो सकता है। अगर इस रात खीर बनाकर छत पर रखी जाए और उसे अगले दिन ग्रहण किया जाए तो ये आरोग्य और कांतिवान बनाने के लिए बहुत ही अच्छा उपाय साबित हो सकता है। इस खीर को किस प्रकार से बनाना है, क्या इसके पीछे वैज्ञानिक मान्यताएं हैं, आज हम ये सब कुछ जानेंगे। पौराणिक मान्यता के अनुसार शरद पूर्णिमा की मध्य रात्रि में चंद्रमा जो है वो सोलह कलाओं से अमृत वर्षा होने पर ओस के कण के रूप में अमृत बूंदें जो हैं वो खीर के पात्र में गिरती हैं, जिसके फलस्वरूप ये खीर जो है वो अमृत तुल्य हो जाती है, जिसको प्रसाद के रूप में ग्रहण करने से सभी लोग आरोग्य और कांतिवान बन जाते हैं। इसका कारण धार्मिक और ज्योतिषीय नहीं है, इसका कारण वैज्ञानिक तौर पर भी है। शरद पूर्णिमा की रात को छत पर खीर को रखने के पीछे वैज्ञानिक तथ्य जो है वो ये है कि खीर दूध और चावल से बनकर जो तैयार होती है, इस प्रकार से दूध में लैक्टिक नाम का एक अम्ल होता है। ये एक ऐसा तत्व है जो चंद्रमा की किरणों से अधिक मात्रा में शक्ति का ग्रहण करता है। और इसके साथ साथ चावल जो खीर में डले होते हैं उनमें स्टार्च होता है जो इस प्रक्रिया को और भी इजी या आसान कर देता है। पुराने सदियों में जब ऋषि मुनि हुआ करते थे तो शरद पूर्णिमा की रात में खीर को खुले आसमान में रखने का विधान तो बहुत ही ज़्यादा था और इस खीर का सेवन सेहत के लिए बहुत अच्छा माना जाता था। एक अन्य वैज्ञानिक मान्यता के अनुसार इस दिन अगर दूध से बने उत्पाद का चांदी के पात्र में सेवन किया जाए तो चांदी जो हमारे बॉडी में, देखिए हर चीज़ का कंटेंट हमारी बॉडी में मिलता है, सिल्वर का, आयरन का, इसी प्रकार से बहुत सारे मेटल्स हैं जो हमारे बॉडी में पाए जाते हैं। तो इस दिन अगर चांदी के पात्र में सेवन किया जाता है तो ऐसे में प्रतिरोधक क्षमताएँ हमारी बढ़ जाती हैं, जो बैक्टीरियाज हैं वो ग्रो नहीं करते और इससे हमारी इम्यूनिटी बूस्ट होती है। तो इसलिए इस उपाय को वैज्ञानिक मान्यता भी मिली है। ये कोई ज्योतिषीय उपाय ही नहीं है, इसमें वैज्ञानिक कारण छिपे हुए हैं, इसका आप लाभ उठा सकते हैं। चलिए अब इसका ज्योतिषीय कारण भी जान लेते हैं। चंद्रमा को हम बहुत सौम्य ग्रह मानते हैं, उसकी किरणों को बहुत सौम्य माना जाता है। पूर्णिमासी के चंद्रमा को बहुत ही अच्छा हम मानते हैं क्योंकि इसका प्रभाव हमारे जीवन पर, हमारे मन पर होता है और हमारे जो मन में जो भी भाव चलते हैं, जो भी विचार चलते हैं, उनको कंट्रोल करने में चंद्रमा ही बेहतर भूमिका निभाता है। तो खीर में क्या-क्या कंटेंट होते हैं जो चंद्रमा से रिलेटेड हैं, चलिए जानते हैं इसके बारे में थोड़ा सा। खीर में दूध, चीनी और चावल ये सभी चंद्रमा की कारक वस्तुएँ हैं। चीनी की जगह अगर आप मिश्री इस्तेमाल करते हैं तो और भी अच्छा मानेंगे हम इसको, क्योंकि चीनी में केमिकल होते हैं, इसलिए अगर मिश्री का इस्तेमाल किया जाए तो चंद्रमा के और भी अच्छे प्रभाव मिल सकते हैं। इसके परिणाम स्वरूप किसी भी जातक की जन्म कुंडली में अगर चंद्रमा क्षीण है, अगर चंद्रमा की महादशा, अंतर्दशा या प्रत्यंतर दशा चल रही है, चंद्रमा किसी भी व्यक्ति के अगर छठे, आठवें या बारहवें भाव में है तो ऐसे में चंद्रमा की पूजा जरूर करनी चाहिए और इसके साथ पूर्णमासी का व्रत करना चाहिए और साथ में शरद पूर्णिमा के दिन इस प्रकार से इस खीर का सेवन करना चाहिए। ऐसा करने से ज्योतिषीय महत्व आपके चंद्रमा का और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा, चंद्रमा को बल मिलेगा, चंद्रमा स्ट्रांग होगा, इससे आपके मन की स्थितियां स्ट्रांग होंगी। मन जब स्ट्रांग होता है तो आप कोई भी फैसला करने में सक्षम हो जाते हैं। कोई भी अगर आप निर्णय करते हैं तो वो निर्णय भी सही होने लगते हैं। आपका मन जब प्रसन्न होता है तो आपको हर चीज़ अच्छी लगती है, दुनिया अच्छी लगती है। अगर आपका मन स्ट्रांग होता है तो जीवन की हर राह आपको आसान लगती है। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे मन से जुड़ी हैं, जो हमारी रियलिटीज़ से जुड़ी हुई हैं, जो हमारे चंद्रमा से जुड़ी हुई हैं। इसके पीछे बहुत सारे कारण और भी जुड़े हुए हैं। आज मैं आपको इन सभी कारणों के बारे में बताती हूँ। आषाढ़ शुक्ल एकादशी से कार्तिक शुक्ल एकादशी तक के मध्य जब भगवान विष्णु शयन मुद्रा में होते हैं तो पृथ्वी पर भुखमरी, दरिद्रता और इसके साथ साथ कभी सूखा हो गया या कभी बारिश ज़्यादा हो गई, वर्षा ज़्यादा हो गई, ऐसे में अलक्ष्मी का साम्राज्य रहता है। यानी कि कोई ना कोई नुकसान की स्थितियां बनी रहती हैं। बारिश की वजह से कहीं ना कहीं कोई ना कोई नुकसान होता रहता है। इन्हीं के साथ प्रलय के अन्य तीन देवता ज्वर, बुखार और ऐसे जन्य रोगों के स्वामी रुद्र, भूसंकलन, बाढ़, सूखे के स्वामी वरुण और अनेक रोगों, दुर्घटनाओं और अकाल मृत्यु के स्वामी यम का इस पृथ्वी पर तांडव रहता है। इस अवधि में देव प्राण कमजोर पड़ जाते हैं और आसुरी शक्तियां जो हैं उनका वर्चस्व बढ़ जाता है। इसके परिणाम स्वरूप पृथ्वी पर बहुत सारे पाप बढ़ जाते हैं।
इसके बाद होता है जन्म माँ का, यानी कि शक्ति आराधना का पर्व नवरात्रि के नवें दिन माँ सिद्धिदात्री की आराधना करके जब दशमी तिथि को व्रत का पारण किया जाता है तो अगले ही दिन विष्णु प्रिया पापांकुशा एकादशी के दिन माँ लक्ष्मी पापों पर अंकुश लगाना प्रारंभ कर देती हैं। देखिए, जो हमारी पौराणिक संस्कृति है, पौराणिक मान्यताएं हैं, उनका जो सिस्टम है वो इतना अच्छा है कि उसके वैज्ञानिक कारण बहुत ही अच्छे आपको दिखाई देंगे। ऐसा लगेगा ही नहीं कि इनके पीछे कोई वैज्ञानिक कारण नहीं है, बहुत ही वैज्ञानिक है। इसी के ज़रिए ही हमारी सारी सृष्टि चल रही है। इस पूर्णिमा को कोजाग्र व्रत पूर्णिमा भी कहा जाता है और कर्जों से मुक्ति पाने वाली पूर्णिमा भी कहा जाता है। इसके पीछे के मत के बारे में बताऊंगी, चलिए वीडियो को अंत तक देखते रहें। इस नॉलेज को आपको भी पता होना चाहिए कि इसके पीछे कितने बड़े-बड़े वैज्ञानिक कारण छिपे हुए हैं, कितने बड़े-बड़े ज्योतिषीय कारण छिपे हुए हैं। इस समय पर अगर आप भी ये सारी चीज़ें करते हैं, इस खीर को बनाकर खाते हैं, व्रत करते हैं, आप लोगों को क्या-क्या इससे परिणाम मिल सकते हैं, इसका अंदाज़ा भी शायद आपको नहीं होगा। तो इस वीडियो को अंत तक देखने से आप लोगों को इसका अंदाज़ा हो जाएगा कि कितना पावन दिन है ये। पूर्णिमा के ही दिन जब भगवान कृष्ण अपनी नौ लाख गोपियों के साथ स्वयं ही नौ लाख अलग-अलग गोपों के रूप में महारास करते हुए नजर आते हैं, तो माँ महालक्ष्मी पृथ्वी पर घर-घर जाकर सबको दुख दारिद्र्य से मुक्ति का वरदान देती हैं। किंतु जिस घर के सभी प्राणी सो रहे होते हैं, वहां से लक्ष्मी दरवाजे से ही वापस चली जाती हैं। तभी शास्त्रों में इस पूर्णिमा को कोजाग्र व्रत भी बोला जाता है। कोजाग्र का अर्थ होता है कि कौन जाग रहा है। इस दिन रात्रि में की गई लक्ष्मी पूजा से कर्जों से मुक्ति मिलती है, इसलिए शरद पूर्णिमा को कर्ज मुक्ति पूर्णिमा भी कहा जाता है। अगर आप लोगों को भी कर्ज़ों से मुक्ति नहीं मिल रही, कर्ज़े बहुत ज़्यादा हो गए हैं, आप लोगों को ऐसा महसूस होता है कि उतरने का नाम नहीं ले रहे और परेशानियां बढ़ती जा रही हैं, मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं, किसी न किसी बात को लेकर आपको लोन लेना पड़ता है, कर्ज़े लेने पड़ते हैं, तो ऐसे में आप इस दिन शरद पूर्णिमा के दिन माँ लक्ष्मी की पूजा करें। ऐसे में श्री सूक्त का पाठ करें, कनक धारा स्तोत्र का पाठ करें, विष्णु सहस्रनाम का पाठ किया जा सकता है। इस दिन आप माँ लक्ष्मी की प्रतिमा या उनकी मूर्ति या किसी पिक्चर को घर लेकर आएं और ऐसे में उनकी पूजा अर्चना करें। पूजा में मिष्ठान, मेवे और खीर का भोग लगाएं। रात्रि में वही खीर किसी बड़े पात्र में डालकर खुले आसमान के नीचे रख दें। इस बात का ध्यान रखें कि उस खीर को आप ढककर किसी मलमल के कपड़े के साथ ढक सकते हैं। इस बात का ध्यान रखें कि जब आप छत पर खीर को रखें तो उसे बिल्ली से बचाकर ज़रूर रखें। कई बार होता है कि छत पर बिल्ली होती है, खीर को जूठा कर सकती है या उसको नष्ट कर सकती है, तो इसका ध्यान आप ज़रूर रखें। इसे मलमल के कपड़े से ढककर किसी तार पर टांग सकते हैं जिसे बिल्ली उसको छू नहीं पाएगी। तो इस प्रकार की चीज़ों का थोड़ा सा ध्यान रखें। खीर बनाकर आप माँ लक्ष्मी की पूजा अर्चना करके उस खीर को सुबह आप सभी अपने घर के सदस्यों में बांट दें, अपने अपने हिस्से की खीर आप लोग खा लें। ऐसा करने से आपको एक साल के लिए आरोग्य की प्राप्ति होगी, आप लोगों की जो मानसिक चिंताएं हैं उनसे आपको मुक्ति मिलेगी। इस समय पर जब आप पाठ पूजा कर रहे हों तो ऐसे में कनकधारा स्तोत्र, विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ अगर कर सकें तो और भी अच्छा है। खीर जो है वो अभिमंत्रित हो जाएगी मंत्रों के साथ, इसका प्रभाव आपको और भी अच्छा मिलेगा। अगर आप इतना लंबा अनुष्ठान नहीं कर सकते हैं तो इसके अलावा आप यहाँ पर चंद्रमा के मंत्र का, बीज मंत्र का जप कर सकते हैं। ऐसा करने से भी खीर जो है वो अभिमंत्रित हो जाएगी और चंद्रमा के प्रभाव आपको पूर्ण रूप से मिलेंगे। आप ये मंत्र का पाठ कर सकते हैं, इस मंत्र को जप सकते हैं, ओम सौ सौमाय नमः। बहुत ही अच्छा मंत्र है मानसिक शांति के लिए, मानसिक टेंशन्स को दूर करने के लिए, चिंताओं को दूर करने के लिए। इस मंत्र का जाप करें, चंद्रमा के प्रभाव पाएं। ऐसे में शरद पूर्णिमा का दिन बहुत खास है, इसे हाथ से न जाने दें। तो आप भी तैयारियां शुरू कर दें। तेरह अक्टूबर का दिन शरद पूर्णिमा का दिन है। इस समय पर आप इसी प्रकार से उपाय करें। आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करें ताकि बाकी लोग भी इसे कर सकें। वीडियो को लाइक करें और इसके साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।